जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, ज़्यादा नहीं, बस दो बार ये हवन अपने घर में कर लो। माँ काली माँ काली का तुरंत माँ की शक्ति प्राप्त हो जाएगी, दर्शन होना शुरू हो जाएंगे जब आप अपने घर में माता काली का ये हवन करेंगे, वो भी दो बार। बस आपको दो बार अपने घर में माता काली का ये हवन करना होगा, जो मैं आपको बताने वाली हूँ इस वीडियो के माध्यम से। और यदि आपने ये हवन कर भी लिया जब समय निकाल के, तो ये मैं आपको गारंटी दे रही हूँ, माता काली की शक्ति आपको मिल जाएगी और माँ काली के दर्शन होना आपको शुरू हो जाएंगे। माँ काली आपको संकेत अनुभव देना स्टार्ट कर देगी जब आप माता काली का ये हवन अपने घर में करेंगे, वो भी दो बार। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताने वाली हूँ, लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। जितने भी माता काली के भक्त हैं और माता काली की शक्ति को प्राप्त करना चाहते हैं और माता काली के दर्शन करना चाहते हैं और माता काली की योगिनियों से बात करना चाहते हैं, तो बस आपको अपने घर में कुछ नहीं करना है। जैसी पूजा पाठ आप ऑलरेडी पहले से करते आ रहे हैं वैसी पूजा पाठ आपको करनी है, लेकिन आपको अपने घर में दो शनिवार माता काली का हवन करना होगा और हवन करने से ही आपको माता काली की शक्ति प्राप्त होगी, जैसे मुझे हुई थी। ठीक है, तो आपको हवन कैसे करना है अपने घर में, ये पहले मैं आपको समझा देती हूँ, तो ध्यान से सुने, वीडियो को एंड तक देखें, तभी आपकी समझ में आएगा। तो जैसा आप सामने स्क्रीन पे देख रहे हैं, आपको हवन दिख रहा है, ऐसा ही हवन होता है, इसमें ही माता को भोग लगाया जाता है। और ये कहीं भी दुकान पे, जैसे बर्तनों की दुकान होती है, वहाँ पर आपको मिल जाएगा आसानी से। तो आपको करना क्या है, हवन आप तीन चीज़ पे कर सकते हैं, कपूर पे, कंडे की अग्यारी पर और आम की लकड़ी पर। ठीक है, वैसे कपूर पे ज़्यादा खास नहीं होता है, कंडे की अग्यारी होनी चाहिए या तो फिर आम की लकड़ी होनी चाहिए। तो आपको कंडे की अग्यारी बना लेनी है अपने घर में ही, कंडा गैस पे जला के, या तो आम की लकड़ी ले आओ, आम की लकड़ी पे करो। आम की लकड़ी को छोटे छोटे तोड़ लो, टुकड़े बना के उसे अपने हवन में डालो। हवन में डालने के बाद उसके नीचे एक, एक या दो कपूर लगाओ, कपूर को जलाओ, धरती माता का नाम लेके, माता काली का नाम लेके, अपने गुरु का नाम लेके। कपूर को जलाने के बाद जो लकड़ी जल रही है उसके ऊपर आपको थोड़ा सा सरसों का तेल डालना है, एक दो चम्मच, एक दो चम्मच सरसों का तेल डालने के बाद जब अग्नि खूब अच्छे तरीके से आ जाएगी, माँ काली उसमें आ जाएगी, सबसे पहले आपको अपने घर में माँ काली को लौंग बतासे का भोग देना है, ठीक है। वो आप वैसे ही दें जैसे आप पहले से माता को देते आ रहे हैं, चाहे चार बतासे चढ़ाते तो चार दें, दस चढ़ाते हैं तो दस दें, इक्कीस चढ़ाते हैं तो इक्कीस दें, वो आप, आप अपनी श्रद्धा के अनुसार चढ़ाएं, ठीक है। एक नींबू की भेंट चढ़ानी है आपको काट कर, और एक आपको पास होना चाहिए साबुत गोले की भेंट, ठीक है। और एक जायफल की भेंट चढ़ानी है, एक मीठे पान की भेंट चढ़ानी है, और एक साबुत सुपारी होती है जो पान के साथ आपको माता काली को चढ़ानी है, ठीक है। ये भेंट आपको माता काली को चढ़ानी है। और मीठे में आपको माता काली को पांच पेड़े चढ़ाने हैं सफ़ेद वाले। सफ़ेद वाले पांच पेड़ों में से थोड़ा थोड़ा सभी में से पांचों में से तोड़ के आप माता काली को चढ़ाएं हवन में, और आपका हवन समाप्त हो जाएगा। जब सब चीज़ आप चढ़ा देंगे तो आप एक लोटे में पानी लेकर ज़रूर बैठें, हवन के बराबर में आपको पानी रख देना है। जैसे ही आपका हवन समाप्त हो जाता है तो लोटा उठाकर अपने हाथ में पानी मुट्ठी में भरें और सात बार उस पे से घुमा दें हवन पे से, ठीक है। घुमा के जो पानी आपके हाथ में बचता है वो धरती पर ही छोड़ दें, वहीं पे हवन के पास, ठीक है। तो इस तरीके से आपको हवन अपने घर में माता काली का करना है, वो भी दो शनिवार करना है। और आप इसे करके देख लो, मैं इस बात की आपको गारंटी दे रही हूँ, अगर आपको माता काली की शक्ति ना प्राप्त हो तो आपको जो बोलना हो कह देना, पर मैं इतना बता रही हूँ, जब आपको माता काली की शक्ति प्राप्त हो जाएगी तो माता काली आपको सबसे पहले अपने दर्शन देगी, ठीक है। सबसे पहले आपको दर्शन देना स्टार्ट करेगी। अब चाहे वो किसी भी रूप में दे, वो तो माँ के ऊपर बात है, माँ आपको किस रूप में दर्शन देगी। जब दर्शन देना स्टार्ट कर देगी और आपको संकेत मिलना स्टार्ट हो जाएंगे और आपको अनुभव होना स्टार्ट हो जाएंगे पूजा पाठ के, जब आपको माता काली की शक्ति प्राप्त हो जाएगी। तो आपको बस ज़्यादा नहीं, बस दो बार ये हवन करना है, यानी कि दो शनिवार आपको हवन करना है अपने घर में। आगे चाहे आप करो या ना करो। और पहली बात मैं बता दूं, जब आपको ये दो बार करने से ही फ़ायदा फ़ायदा हो जाएगा तो आप आगे भी करोड़ों बार करते ही रहेंगे, ठीक है। तो आप दो बार पहले हवन करके देखो आपको क्या अनुभव मिलते हैं, क्या संकेत मिलते हैं, जो भी कुछ आपके साथ होता है वो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बता देना। और जो भी आपको सपने में संकेत दिखते हैं वो भी मुझे बताना, फिर मैं आपको उसका अर्थ बताऊंगी। उससे आप लोग समझ सकते हैं कि आपकी जो हवन पूजा है वो माता काली तक जा रही है। तो चलिए दोस्तों, मैंने आप सभी को बिल्कुल अच्छे तरीके से समझा दिया है। अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव, जय माता की ओम।